हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकिता आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वागत करती हूँ आपका Magnet Brains Hindi पर, जहाँ आपको मिलता है high quality education with so many top courses. CBSE, UP, MP, Bihar, Delhi, Rajasthan board, class six से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए ये सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं और वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी स्टूडेंट्स, इन कोर्सेज को पाने के लिए आपको कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा Magnet Brains English medium पर भी केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए सीबीएसई बोर्ड अवेलेबल है एंड अगेन एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। तो मेक श्योर कि आपको इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा ज़रूर से ज़रूर उठाना है कि दोनों ही चैनल्स पे आपको फ्री एजुकेशन मिल रही है। अब इससे ज़्यादा फ़ायदा और आपको कहाँ ही मिलेगा। इसके अलावा ई बुक्स और ई नोट्स के लिए आपको लिंक्स दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ई नोट्स की एक जानकारी मैं आपको दे देती हूँ कि ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट में होने के साथ साथ यहाँ बहुत प्रैक्टिस सेट्स भी अवेलेबल है, तो ये आपको स्पेशली एग्जाम टाइम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। इनकी पूरी जानकारी पाने के लिए कि आपको कैसे मिल सकते हैं एंड बाकी सारी जानकारी के लिए मेक श्योर कि आप इन लिंक्स पे क्लिक करें। इसके अलावा स्टूडेंट्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से समझ में आ गई है ना, तो अब बढ़ते हैं हम हमारे आज के टॉपिक पे, जो कि है आपकी पोएम the laburnum top के extract based questions. तो चलिए जल्दी से हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट, इस extract based questions में मैं आपको साथ साथ ही साथ ये भी बताती चलूँगी कि कौन से एक्सट्रैक्ट को आप एज एन आंसर भी लिख सकते हो। जैसे मैंने पिछले एक्सट्रैक्ट्स भी बताए हैं पिछले चैप्टर्स और पोएम्स के, राइट, तो यहाँ पर भी ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला जो एक्सट्रैक्ट है वो है the laburnum top is silent, quite still in the afternoon yellow September sunlight, a few leaves yellowing, all its seeds fallen. अब बेसिकली ये एकदम सब जब सबसे पहला जो एक्सट्रैक्ट है, जो पोएम का जो शुरू ही होता है ना, स्टेंजा बेसिकली वो है। तो इसके अंदर ये बताया गया है कि एक मौसम बताया गया है। तो यहाँ सबसे पहले तो मैं आपको यही बता दूँ, यही आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर जिस तरीके का मौसम है या जो क्लाइमेट भी कह सकते हैं कि जो क्लाइमेट इस टाइम पे है वो कैसा है, ठीक है, या जो सीज़न भी है वो कैसा है, तो किस तरीके का है, इट्स बोरिंग। ये प्लीज़, क्योंकि जैसे मैंने पहले भी कहा इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए मैं बार बार डिटेल में ये समझाती हूँ। जहाँ मौका मुझे मिल रहा है आपको ये बताने का तो मैं बता रही हूँ। बोरिंग टाइम है, बिल्कुल दिन का टाइम है, दोपहर का नून टाइम है, ठीक है, और सितंबर मंथ है, तो सितंबर मंथ किसका होता है, एक ऑटम सीजन, ठीक है, ये ऑटम सीजन होता है यानी पतझड़ का समय होता है। तो ये सारा क्रिएट करता है एक death like image, death like image of the tree. कौन सा ट्री है? लेबर्नम ट्री। और ये लेबर्नम ट्री हिंदी में क्या बोलते हैं? अमलतास का पेड़। क्लियर है स्टूडेंट्स? इसका अगर चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए, क्योंकि मैंने रिपीटेडली कहा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब देखिए इस एक्सट्रैक्ट पे, ये मैंने आपको ये सिंपल वर्ड्स में एक्सट्रैक्ट ही बता दिया है कि किस तरह से एक डेथ लाइक सी इमेज हो रही है। सारी पत्तियां जो हैं पीली पड़ गई हैं और अब झड़ने वाली हैं, सारे सीड्स वगैरह सब गिर जाएंगे अब, क्योंकि पतझड़ का सीज़न है। ठीक है, अब देखते हैं कि क्वेश्चंस क्या-क्या बन रहे हैं। पहला है, at what time of the day does the poem open. दिन के कौन से समय में जो है वो पोएम, मतलब पोएम ओपन का मतलब है कि starts basically. So afternoon time जो है, यानी दिन का समय है, सुबह की बात नहीं करी है, शाम की बात नहीं करी है, क्योंकि सुबह का जो टाइम होता है ना वो तो नेचर का अपना खुद का टाइम होता है, द मोस्ट ब्यूटीफुल टाइम। ठीक है, सबसे खूबसूरत समय होता है पूरे दिन का। तो the poem opens in the afternoon. Again जो मैंने बताया था, बोरिंग एकदम बिल्कुल सन्नाटे से भरा हुआ। Next is what is the condition of the laburnum top. Laburnum top की कंडीशन पूछी है यहाँ आपसे, कैसा है जो टॉप है इस पेड़ का, टॉप कैसा है इस वक्त। The laburnum top is silent. इसमें आप क्या-क्या वर्ड्स, अ, यूज़ कर सकते हैं? स्टिल भी यूज़ कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये शब्द इस्तेमाल हुआ है आपकी पोएम में। ठीक है, स्टिल वर्ड को आप यूज़ करते, कर सकते हैं। ये भी लिख सकते हैं कि it's looking, looking death like. ठीक है, ये भी कह सकते, लिख सकते हैं। तो अगर लिखें तो ये तीनों साथ में लिखें। This is the priority, silent is, it is the priority पे इसको लिखना है, देन स्टिल, और उसके बाद आप लिख सकते हैं इट्स लुकिंग डेथ लाइक। ठीक है, क्लियर है स्टूडेंट्स, समझ में आया? नेक्स्ट पर आते हैं। What does the word yellowing here, मतलब पीला, येलोइंग का मतलब है ये एक प्रोसेस बताने की बात हो रही है। यहाँ पे let's change the colour, this colour is looking so dull, let's use this colour. ठीक है, चलिए, जो येलोइंग है बेटा, येलो के नीचे येलो आया, <laughs> दैट्स अमेजिंग। तो यानी यहाँ पर जो येलोइंग एक प्रोसेस बताया जा रहा है कि पीला पड़ जाना, ठीक, ये है इसका मतलब। इस पोएम में, इन लाइंस में क्या मतलब है इसका? बेसिकली बिकमिंग येलो, राइट। अब येलो हो क्या रही है? पत्तियां येलो हो रही हैं, पीली पड़ रही हैं। क्यों? क्योंकि पतझड़ का सीज़न है और ये जो मौसम है, इस मौसम की में जो है, जो पत्तियां हैं मुरझाकर गिर ही जाती हैं। ठीक है, फिर ही तो नई पत्तियां आती हैं। और ये जो ये येलो वाली पत्तियां हैं जब गिर जाती हैं एकदम तो पड़ी पड़ी सूख कर एकदम ब्राउन कलर की सी हो जाती हैं। बेसिकली ये एक तरीके से खाद ही बन जाती है। तो ये एकदम आ, ये कहना चाहिए कि इस टाइम पर इनकी उम्र जो है वो ख़त्म हो गई है पेड़ पर, फिर पेड़ से गिर जाती हैं और ज़मीन पे रहती। ठीक है, next is which season is suggested by the month of September. ये कौन सा सीजन बताया गया है? मंथ तो सितंबर है, सीजन कौन सा बताया गया है? इतनी बार मैं अभी रिपीटेडली अभी अभी बोल चुकी हूँ। The season is the autumn season. The season suggested by the month of September is autumn, right? Autumn का महीना होता है और ऑटम का मतलब क्या होता है? पतझड़। चार सीजन्स में से ये एक सीजन है ऑटम, राइट? यानी पतझड़ का महीना है और यहाँ पर सारी पत्तियां गिर जाती हैं, सीड्स भी गिर जाते हैं। क्लियर है? अच्छे से समझ में आया? Then comes next stanza या extract. Till the goldfinch comes with a twitching chirrup, a suddenness, a startlement at a branch end. Then sleek as a lizard and alert and abrupt, she enters the thickness. यहाँ पर अब एंट्री होती है किसकी? हमारी गोल्डफिंच बर्ड की, यानी हमारी जो चिड़िया है जिसे एक तरीके से किस तरह से रिप्रेजेंट करा गया है, लाइफ की तरह, इंजन की तरह, राइट? ये एकदम लाइफ दे देती है इस पेड़ को। तो कैसे आती है? एकदम चहचहाते, ट्विचिंग चहचहाहट जो होती है बिल्कुल उस तरीके से ची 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 करती हुई आती है एकदम, और अचानक से बिल्कुल चौंका सी देती है ब्रांच की एंड को। ब्रांच के सिरे को चौंका देने का मतलब होता है कि पेड़ को एक तरीके से चौंका दिया, ठीक है, कि पेड़ जो है साइलेंट खड़ा है और जैसे ही ये चिड़िया आई तो पेड़ अचानक से हिलने लग गया पूरी तरह। तो ये कि इसको जैसे हम कई बार भौं कर देते हैं तो डर जाता है ना, एक अचानक से खतरनाक मूवमेंट होती है, वैसे ही खतरनाक मूवमेंट स्टार्ट हो गई है इस पेड़ के अंदर भी, इसीलिए startle. Then sleek as lizard and alert and abrupt she enters the thickness. Thickness मतलब जो पेड़ की जो सबसे ज़्यादा गहराई है या जो तना है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा uh, कहना चाहिए कि uh, सबसे ज़्यादा टहनियाँ हैं, ठीक है। इट्स नॉट ओनली पत्तियाँ, ये मत समझना कि सिर्फ पत्तियाँ बहुत सारी हैं या पत्तियाँ बहुत घनी हैं, नहीं, टहनियाँ भी हो सकता है बहुत ज़्यादा हों, क्योंकि जितनी अच्छे से टहनियाँ होंगी उतना ही बढ़िया तरीके से नेस्ट या घोंसला बनेगा, है ना। तो देख लेते हैं कि इसका घोंसला वहाँ पर है। अब देख लेते हैं इसमें से क्वेश्चंस क्या-क्या बनते हैं।
What effect is produced at the branch end with the sitting of the mother goldfinch bird on it? यानी जो ब्रांच या टहनी की का जो सिरा है उस सिरे पर बैठ के क्या जब बैठती है वो आती है तो किस तरीके का एक इफ़ेक्ट, अ, क्रिएट होता है, क्या होता है जैसे ही जो गोल्डफिंच बर्ड है वो आकर वहाँ बैठती है, क्या बदलाव आते हैं, व्हाट चेंजेस कम। तो देखिए, With the sitting of the mother goldfinch bird at the branch end, a suddenness and a startlement are produced. मतलब जैसे ही वो आती है वैसे ही एक अचानक से एक स्टार्टलमेंट होती है और एक सडननेस आती है। यानी जो पहले क्या था, स्टिलनेस थी, ठीक है, एक स्टिलनेस थी, एक साइलेंस थी। ये स्टिलनेस और साइलेंस क्या दर्शाता है स्टूडेंट्स, एक ठहराव। हाँ, डेथ लाइक ठहराव है, बिल्कुल है, लेकिन एकदम स्टिलनेस है, एकदम साइलेंस है, ऐसा लग रहा है कि सब कुछ एकदम रुका हुआ सा है, एवरीथिंग इज स्टॉप, मतलब सब कुछ रुका हुआ सा है। जैसे ही ये अचानक से आती है तो इस पेड़ को एक झटका सा लगता है कि पेड़ भी ऐसा लगता है मानो पेड़ भी चौंक गया हो कि ये अचानक से क्या हुआ, और ये जो मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है। So this is the scenario of before the bird came, ठीक है। So this is the previous scenario and this is the after scenario, जहाँ पे एक अचा-, सडननेस, सडन क्या होता है अचानक से, तो यहाँ पर एक अचानक से एक स्टार्टलमेंट आ जाती है, स्टार्टल मतलब चौंक जाना, तो ये बदलाव आ जाता है। It is very important, it is very important बेटा, ध्यान रखिए, ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़ें। Next is why is the mother goldfinch bird alert while entering the thickness. यानी जो मदर गोल्डफिंच बर्ड है वो थिकनेस मतलब इसमें गहराइयों में आने से पहले वो अलर्ट क्यों हो जाती है, वाई अलर्ट, राइट। तो क्यों ऐसा होता है? The mother goldfinch, goldfinch bird is alert while entering the thickness because she does not want the enemies to know about the existence of the baby goldfinch birds there. क्योंकि वो नहीं चाहती है कि एनिमीज, एनिमीज कौन हो सकते हैं, फॉर एग्जांपल ईगल हो सकता है, ठीक है, या स्नेक भी हो सकते हैं, लेकिन ईगल या इस तरीके के जो बर्ड्स होते हैं जो उड़ते हुए जो इस तरीके से झपट्टा मार लेते हैं बच्चों पे स्पेशली, तो वो उनसे बचाव के लिए तो वो कुछ पता नहीं चलना चा-, प-, पता नहीं चलने देना चाहती है, इसलिए अलर्ट है। अब पता नहीं चलने देना चाहती है का ये तो पॉसिबल नहीं, क्योंकि वहाँ पर आवाज़ भी हो रही है, सारी हलचल है, बट द थिंग इज़ कि किसी को दिखना नहीं चाहिए, राइट right? या किसी ने उसको वहाँ पर बैठे हुए देख लिया तो हो सकता है पता चल जाए, तो कब कौन बर्ड आके उसकी गैर हाजिरी में उसके बच्चों को कोई नुकसान पहुँचा दे, क्योंकि ये बहुत कॉमनली हो जाता है, है ना। तो ये नहीं होना चाहिए, इसीलिए वो इतनी अलर्ट है, अपनी नज़र हर दिशा के अंदर उसने रख रखी है while entering the thickness because she does not want the enemies to know, क्योंकि वो नहीं चाहती कि उसकी एग्जिस्टेंस या उसकी मौजूदगी, उसकी प्रेजेंस जो है या उसके बच्चों की जो प्रेजेंस है, जो चिक्स हैं उनके जो बच्चों की जो प्रेजेंस है वो उसके दुश्मनों को पता चले। तो एकदम गुपचुप तरीके से, अरे किसी ने देखा तो नहीं, और then enter the door, right. तो ऐसा ही कुछ यहाँ पर हमारे गोल्डफिंच बर्ड के साथ भी है। आई होप स्टूडेंट्स यहाँ तक एकदम अच्छे से बढ़िया तरीके से क्लियर है। अगर कहीं पे डाउट आ रहा है तो आपको अच्छे से पता है आपको क्या करना है, क्या करना है, आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझसे पूछ लेना है, मैं आपको आंसर कर दूंगी, ठीक है। अब इसी के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए, शेयर भी कर दीजिए, ठीक है। चलिए next is which figure of speech is used to describe the movement of the bird of the mother goldfinch bird. यानी यहाँ पर आपसे फिगर ऑफ स्पीच या लिटरेरी डिवाइस या पोएटिक डिवाइस पूछा है कि वो मूवमेंट बताने के लिए क्या है। It is the simile. Simile क्या, मैंने पोएटिक पोएटिक डिवाइसेस में अच्छे से समझा दिया है। बेसिकली सिमिली क्या होती है, सिमिलैरिटी दर्शाती है दो ऐसी चीज़ों के अंदर जिनमें एज सच कोई समानता नहीं होती है। जैसे अगर मैं आपसे कहूँ, मैंने ये आपको पहले भी कई बार समझाया है, जैसे रोज़ क्या होता है, एक फ्लावर होता है, ठीक है, और लव क्या होता है, इमोशन होता है। लव क्या होता है, एक इमोशन होता है, भावना ही होती है ना। लेकिन जो रोज़ है, जब रोज़ होता है तो वो एक, वो भी लव को दर्शाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो फ्लावर है और इमोशंस हैं उनको कंपेयर किया है। फ्लावर और इमोशंस का देखा जाए तो एक कैटेगरी में नहीं आते हैं, लेकिन फिर भी अगर इन दोनों में सिमिलैरिटी ढूंढी जा रही है और एक आ, वो कंपेयर किया जा रहा है, बेसिकली कंपैरिजन है, ठीक है, कंपैरिजन है। और ये कंपेयर करने के बाद जो है ये अगर उसको अगर समझ में आ रहा है इस तरीके से एक क्लैरिटी आ रही है, है ना, तो क्या हो रहा है यहाँ पे उसके इस कंपैरिजन के बाद कैसी दो चीज़ों में कंपेयर करने के बाद जिनका आपस में एज सच लेना देना नहीं है, ठीक है, ये लेना देना नहीं है, उसके बावजूद भी वो कंपैरिजन के बाद एक मीनिंगफुल, एक सेंसिबल बात निकल कर अगर आ रही है तो वही सिमिली होता है। अब सिमिली और मेटाफर एकदम एग्जैक्टली सेम है, डिफरेंस क्या है कि सिमिली में लाइक या फिर एज, इन दोनों में से किसी एक शब्द का इस्तेमाल किया हुआ होता है तभी वो सिमिली कहलाती है, अदरवाइज वो मेटाफर कहलाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पर यही the use to describe the movement of the bird goldfinch, ये अगर आप वो लाइन देखेंगे एक्सट्रैक्ट में जाके तो वहाँ पर ये सिमिली ही आपको मिलेगा। पोएटिक डिवाइसेस में भी मैंने आपको ये बताया है। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर है? Next is what does the word twitching mean. Twitching का मतलब क्या होता है? मूविंग द बॉडी, ये भी मैंने आपको समझाया। मूविंग द बॉडी का भी यहाँ पर ये मतलब नहीं है कि पूरा हाथ मैं यहाँ से ये हाथ यहाँ से यहाँ ले गई, so this movement is known as the twitch. No, ये एक सडन एंड स्मॉल मूवमेंट होता है। जैसे अगर मेरा चेहरा, ये मैंने <laughs> एक्सप्लेनेशन में भी आपको बताया है कि हल्का सा आईब्रो ऐसे हो गई, यूं हो गई, या आंखें मैंने ऐसे की, या इस तरीके से कोई एक बहुत ही छोटा मतलब स्मॉल एंड सडन मूवमेंट जो होती है बॉडी की, उसे बेसिकली ट्विचिंग कहा जाता है। लेकिन हम इसमें पूरा मूविंग द बॉडी ही कहेंगे क्योंकि ये ट्विचिंग जो है रिपीटेडली हो रहा है इस पोएम के अंदर, क्योंकि जो बर्ड है जब वो एंटर करती है सीन में तो जिस तरीके से उसकी एंट्री होती है, जो जिस ट्विचिंग क्या है, बर्ड्स जो अपने पंख वहाँ पे उस वक्त फड़फड़ा रही है बेसिकली, तो वो बहुत ही छोटे छोटे एक्शन है, but you know 1 2 3 4 5 6, ये छोटा एक्शन है 1, लेकिन ये बार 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 हो रहा है, कंटिन्यूएशन में हो रहा है, so this twitching is happening on a repeated basis. तो इसलिए यहाँ पे ये मूविंग द बॉडी ही आएगा and this is what twitching means. और यहाँ ट्विचिंग चर्पिंग है, तो ची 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 इस तरीके से आपको इफ यू रिमेंबर तो वो ट्विचिंग चर्पिंग ये वर्ड्स इस्तेमाल हुए हैं इस पोएम के अंदर। तो जो उनकी चहचहाहट है, तो ची ये एक मूवमेंट हुआ छोटा सा, लेकिन ची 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 तो ये रिपीटेड है, ठीक है, that's why it's moving the body. Clear है स्टूडेंट्स? आगे अच्छे से समझ में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट या स्टेंजा है, She enters the thickness and a machine starts up of chitterings and a tremor of wings and trillings. The whole tree trembles and thrills. इसका क्या मतलब है? बेसिकली यहाँ पर ये पता चल रहा है हमको कि ये जो चिड़िया है ना, अब आ चुकी है पेड़ पर, ठीक है, और अब कहाँ जा रही है? थिकनेस, यानी कहाँ जा रही है स्टूडेंट्स? जो पेड़ जहाँ से सबसे ज़्यादा घना है वहाँ पर जा रही है, क्योंकि इसका जो घोंसला है वो वही है और घोंसले में कौन है? इसके बच्चे, राइट। तो वहाँ जा रही है और जैसे ही बच्चों ने अपनी मम्मी को देखा उन्होंने ची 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 करना स्टार्ट कर दिया है, which shows how excited they are to see their mom. यानी अपनी मदर को देखकर सारे दोनों जो जितने भी बच्चे हैं उस घोंसले में वो बहुत ज़्यादा खुश है, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है और इसी वजह से ये जो बेजान पड़ा हुआ पेड़ जो है ना वो बहुत तेज़ ट्रेम्बल करने लगा है, यानी बहुत ज़ोर से कांपने लगा है और मूव करने लगा है, राइट। आई होप स्टूडेंट्स ये थोड़ा सा जो डिस्कशन, ये जो मैंने आपको बताया है वो अच्छे से क्लियर है।
देखते हैं इस पे क्वेश्चंस क्या क्या बनते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है वो है how do the baby goldfinch birds react at the arrival of the mother goldfinch bird. यानी जो बच्चे हैं उनकी मदर जब आ जाती है, गोल्डफिंच बर्ड जो है वो जब आ जाती है तो बच्चे जो हैं किस तरीके से रिएक्ट करते हैं। खुश होते हैं कि देखो मम्मी आ गई, मम्मी आ गई, या दुखी होते हैं कि अरे मम्मी आ गई हम डिस्टर्ब हो गए, क्या करते हैं। वेल स्टूडेंट्स, ये जो बच्चे हैं वो बहुत ही खुश होते हैं, बहुत एक्साइटेड होते हैं कि देखो मम्मी आ गई, मम्मी आ गई। At the arrival of the mother goldfinch bird, the baby goldfinch birds chatter, shake their bodies and even produce sounds of high notes. High notes मतलब एकदम हाई पिच पर ची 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 ची। छोटे बच्चे जो होते हैं ना उनकी आवाज़ बहुत शार्प होती है, चाहे पशु पक्षियों के हों या इंसानों के हों, डजेंट मैटर। छोटे बच्चों की आवाज़ थोड़ी सी शार्प होती ही है, ठीक है, क्योंकि अभी तक पूरी तरीके से डेवलप ही नहीं हुई है। तो एक तो वो चींची चींची शुरू हो जाती है, अपने पंख को फड़फड़ाना शुरू कर देते हैं और इस तरीके से चींची करते हैं एज ए बात कर रहे हो कि अरे मम्मी कहाँ गई थी, कितनी देर हो गई, अब जाके आई हो, you know ऐसा लगता है कि ये सब बोल रहे हो। तो अपनी चींची चींची में और अपनी जो ज़ुबान में लगता है मानो यही बात हो रही है मम्मी से, ठीक है। तो आई होप स्टूडेंट्स ये भी आपको अच्छे से क्लियर है। It is quite an easy question, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, what is referred to here as thickness. यहाँ पर थिकनेस का क्या मतलब है? The inner part of the laburnum top in general and the branch on which the goldfinch sits in particular is referred to here as thickness. यहाँ पर ये मैंने आपको पहले भी समझा है, थिकनेस का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि जिस डाली या टहनी पर उनका घोंसला है वो बहुत मोटी भारी हैवी है। No, it's not that. What does it mean कि एक तो इनर पार्ट यानी जो गहरा हिस्सा होता है इस पेड़ का जहाँ पे बहुत ज़्यादा जाल जंजाल है और वो टॉप पर है, ठीक है, जाल जंजाल जहाँ पर है एक तो वो है बेसिकली उसे कहा गया है। इसके अलावा जो पर्टिकुलर जिस टहनी के ऊपर बनाया गया है वो टहनी भी स्ट्रॉन्ग है, हैवी, भाई इस हैवी कोई दुबली पतली कमज़ोर सी टहनी पर तो नहीं बनाया जाएगा ना घोंसला, तो जो स्ट्रॉन्ग टहनी है उस पर बनाया गया है, तो वो भी क्या दर्शाती है, the thickness of the the thickness of the branch, right. Clear है, अच्छे से समझ में आया स्टूडेंट्स? ये थिकनेस वाला क्वेश्चन भी अक्सर एग्जाम्स में आ जाता है, तो मेक श्योर इस पर भी आप ध्यान दें, इसको भी ध्यान से आंसर करें, ठीक है। Next is what does the word thrills mean. मतलब थ्रिल जो है उसका मतलब क्या होता है? The word thrill thrills means shakes violently, मतलब ज़बरदस्त तरीके से you know movement, जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग मूवमेंट होती है कि uh, क्योंकि पहले वो एकदम शांत था, जो पेड़ था, लेबर्नम ट्री जो था एकदम शांत था, लेकिन जैसे ही आई तो बहुत जोर, बर्ड आई जैसे ही उसमें तो ज़ोर ज़ोर से मूवमेंट शुरू हो गई, क्योंकि बच्चे भी एक्साइटेड हो गए, मम्मी आ गई, मम्मी आ गई, मम्मी भी एक्साइटेड है कि मेरे बच्चे, मैं उनके लिए दाना लेकर आई हूँ। तो इस तरीके से ये अग-, अ, दूसरे ही लेवल की एक जो है वो यहाँ पर, अ, एक्साइटमेंट चल रही है, तो इस वजह से ना बहुत ज़्यादा मूव कर रहा है। तो दिस वायलेंट मूवमेंट या shakes violently is known as what? Thrill. Right students, clear है? आया समझ में? Next is why are the baby goldfinch birds looked upon as a machine? मतलब मशीन की तरह कैसे, मतलब ये एक मशीन की तरह कैसे लग रहा है, बताइए। The baby goldfinch bir-, goldfinch birds are looked upon as a machine because they seem to have a start and stop mechanism like a machine. यानी ये जो बच्चे जो हैं वो मशीन की तरह क्यों बोले जा रहे हैं? क्योंकि आवाज़ करना शुरू कर दिया था ना उन्होंने, जैसे मशीन की आवाज़ होती है कि एज इफ कोई मशीन चालू हो। इसके अलावा इसलिए भी क्योंकि जब ये गोल्डफिंच बर्ड आती है और चली जाती है, तो जब आती है तो ये बच्चों का भी ऐसा लगता है जैसे स्विच ऑन हो गया हो कि बर्ड्स भी ना ची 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 करना, ये जो छोटे बच्चे हैं वो भी ची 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 करना शुरू कर दिया। और ये जो गोल्डफिंच बर्ड जब चली जाती है तब भी ये जो बच्चे एकदम चुप हो जाते हैं। तो ऐसा लगता है कि इन बच्चों में भी कोई ऑन और ऑफ का बटन है कि मम्मी के आने से जब ऑन हो जाता है और मम्मी के चले जाने से ऑफ हो जाता है, मानो किसी मशीन में कोई वैसा बटन हो। तो बेसिकली ये बटन यही है कि मम्मी आ गई तो बच्चे खुश हो गए, मम्मी वापस से चली गई तो बच्चे फिर से चुप हो गए। ठीक है, क्लियर है, आया अच्छे से समझ में? चलिए next is another stanza. The stanza is extract for it is the engine of her family. She stokes it full, then flirts out to a branch end, showing her barred face, identity mask. यहाँ पर क्या हो रहा है कि अपने परिवार का इंजन है, ये सारी चीज़ें आ रही हैं कि किस तरीके से अपने परिवार का इंजन है, किस तरीके से ये अपने परिवार को फुल ऑफ एनर्जी रखती है, सारा सामान ला कर रखती है जो भी चाहिए, फिर वापस उड़कर ब्रांच की टहनी पर चली, टहनी के सिरे पर चली जाती है और अपना चेहरा दिखाती है जो कि उसकी पहचान बन चुका है, चेहरा जिस पर काले रंग की धारियाँ हैं। ठीक है, तो ये जो स्ट्राइप्स हैं, काले रंग की धारियाँ हैं, वही इसकी एक पहचान है, आइडेंटिटी है। बेटा ये जो, अ, लाइन है ना, actually this stanza, I should be saying this stanza is very important. क्यों क्यों इम्पोर्टेंट है? दो कारणों की वजह से। एक तो ये कि इसमें जो इंजन शब्द है ये समझाया गया है कि ये इंजन कैसे है। दूसरा जो है वो इसकी आइडेंटिटी वाली चीज़ इसमें बताई गई है। So two things, engine एंड आइडेंटिटी, ये दोनों ही इसमें बताया गया है। तो बेसिकली यहाँ पर बात किसकी हो रही है, बर्ड की। तो ये अक्सर आपके शॉर्ट और लॉन्ग आंसर टाइप दोनों ही तरीके के क्वेश्चंस में ये आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो बर्ड है गोल्डफिंच बर्ड, जो एक्चुअली जिसका रिप्रेजेंटेशन हुआ है लाइफ के साथ, उसके बारे में आ सकता है कि इसमें और किस किस तरीके से इसे रिप्रेजेंट किया गया है। तो किस किस तरीके से किया गया है, इंजन के तौर से एक तो रिप्रेजेंट किया गया है, दूसरा इसकी आइडेंटिटी के बारे में बात करी हुई है, पहचान के बारे में। तो पहचान भी इसकी कैसे है, एक तो इंजन के तौर पर है कि यही अपनी करता धरता यही है अपने परिवार का, ठीक है। और आइडेंटिटी और क्या है कि इसकी, और दिखने में इसकी क्या पहचान है कि बॉडी पूरी येलो है लेकिन चेहरे पे ब्लैक कलर की धारियां सी हैं, ठीक है। Barred face, use this word, barred face है, तो उसकी बार्ड फेस मतलब जिसपे चेहरे पे धारियां सी हैं, काली काली स्ट्राइप्स हैं, ठीक है। क्लियर है? इट्स अगेन वेरी इंपॉर्टेंट। मैंने शुरुआत में ही कहा था वीडियो के कि मैं हर एक जो स्टेंजा या एक्सट्रैक्ट है उसके बारे में बताती चलूँगी कि किस तरीके से क्वेश्चंस उस पर और भी आ सकते हैं, ठीक है। क्लियर है स्टूडेंट्स? अब देखिए यहाँ पर इस पे क्वेश्चंस क्या-क्या बनते हैं। What is referred to here as the engine? Engine के तौर पे किसे रेफर किया गया है? The mother goldfinch bird is referred to here as the engine. मतलब जो गोल्डफिंच बर्ड है उसे यहाँ पर इंजन के तौर पे जो है रेफर किया गया है। यहाँ फिर से मैं आपको एक और जल्दी से चीज़ बता देती हूँ जो मैंने एमसीक्यू में भी बताई थी कि इंजन तो यहाँ पर बर्ड है, लेकिन इस इंजन की सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, फिर से यहाँ लिख देती हूँ स्टूडेंट्स, सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है। एक तो इसके जो बच्चे हैं जिसे क्या कहा गया है, यंग वंस, ठीक है, और दूसरा क्या है, द ट्री। क्यों? क्योंकि इस ट्री ने इसे शेल्टर प्रोवाइड किया है। किसे शेल्टर प्रोवाइड किया है? बर्ड को भी और उसके बच्चों को भी, ठीक है। तो इसलिए ये दोनों ही इसके सोर्स ऑफ एनर्जी हैं, तभी इनमें एक तरीके की प्रेरणा, प्रेरणा आती है इस बर्ड के अंदर कि मैं अपने बच्चों के लिए ये करूं वो करूं। और ट्री को लेकर भी इसके अंदर ये भाव है कि ट्री ने उन्हें एक शेल्टर दिया है, ठीक है। क्लियर है स्टूडेंट्स? अच्छे से समझ में आया? एमसीक्यूज में भी मैंने आपको ये बताया था, यहाँ भी फिर से बता रही हूँ, ये आपको ये बताई समझाई देता होगा कि ये कितना ज़रूरी है, ठीक है। Next is where does the mother goldfinch bird flirt out? मतलब फ्लर्ट आउट मतलब वहाँ पे अपने पंख फड़फड़ाती हुई उड़कर कहाँ चली जाती है? The mother goldfinch bird bird flirts out to the end of a branch, मतलब जो टहनी है उसके सिरे पर पहुंच जाती है। इजी, बहुत आसान है।
In which sense is the face of the mother goldfinch bird barred? मतलब जो फेस है वो बार्ड जो है वो उसका क्या मतलब है, इन व्हाट सेंस, किस तरीके से कहना क्या चाह रहे हैं यहाँ पे। The face of the mother goldfinch bird is barred in the sense that its face is dominantly yellow but has a black spot on it. यानी चेहरे पे काली धारी है या धब्बा है, मतलब चेहरे पे ब्लैक निशान है कि ऑल्दो पूरी बॉडी इसकी येलो है, चेहरा भी येलो ही है, लेकिन उस पर धारियाँ हैं या धब्बा है, ठीक है। तो that is why it is barred face. Clear है स्टूडेंट्स, अच्छे से समझ में आ गया। The next is what masks the identity of the mother goldfinch bird. यानी मदर गोल्डफिंच बर्ड के लिए मास्क शब्द जो इस्तेमाल किया है आइडेंटिटी के लिए वो कैसे क्या है। The yellowing leaves and the yellow flowers mask the identity of the mother goldfinch. बेटा मास्क क्या होता है? मास्क का मतलब होता है मुखौटा, ठीक है। तो जब हम मुखौटा ओढ़ लेते हैं, या मैं मान लीजिए कोई फेस मास्क या मुखौटा ओढ़ लूँ अगर, तो क्या मैं किसी को पता चलेगा कि मैं हूँ? नहीं, क्योंकि मैं नज़र ही नहीं आऊँगी। उसी तरीके से जो पीली होती हुई पत्तियाँ हैं या जो फूल हैं इस पेड़ के ऊपर, वो फूल और पत्तियाँ जो हैं एक तरीके का मुखौटा बन जाती हैं इस चिड़िया के लिए। <coughs> इसीलिए इसकी आइडेंटिटी नज़र नहीं आ रही है। भाई कौन सी चिड़िया है, कैसी चिड़िया है, समझ ही नहीं आ रही है क्योंकि नज़र ही नहीं आ रही है, ठीक है, तो समझ नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर यही बोला गया है कि भाई जो पीली पत्तियाँ हैं या जो फूल हैं उसकी वजह से, वो पीले रंग होने की वजह से वो चिड़िया भी जो है वो नज़र नहीं आ रही है। क्लियर है स्टूडेंट्स, यहाँ तक अच्छे से समझ में आया? और सिर्फ क्यों नज़र आती है वो? वो नज़र सिर्फ तब आती है जब वो थोड़ी सी बाहर सिरे पर आती है टहनी के, क्योंकि तब उसके चेहरे पे जो काले रंग की पट्टियाँ या धारियाँ हैं वो दिखाई देता है, तो समझ में आता है अच्छा ये कौन सी बर्ड है, गोल्ड फिंच बर्ड है। क्लियर है स्टूडेंट्स, आगे बढ़े। अब यहाँ आ गए हैं हम हमारे एक्सट्रैक्ट नंबर फाइव पे। Then with eerie delicate whistle chirrup whisperings, she launches away towards the infinite and the laburnum subsides to empty. This is the fifth and last extract of your uh, poem. और वैसे तो फिफ्थ स्टेंजा है यहाँ एक्सट्रैक्ट। इसमें क्या हो रहा है, अगेन आफ्टर इफेक्ट एक बताया जा रहा है कि जैसे ही वो जो चिड़िया है वो जब चली चली जाती है, जब वापस इस पेड़ से चली जाती है तो वापस क्या हो जाता है, Laburnum subsides to empty, यानी फिर से वो वैसा ही एकदम खाली खाली सा लगता है, सुनसान सा लगने लग जाता है, फिर से मानो एकदम बेजान हो और उसमें कुछ भी नहीं हो। So she launches away towards the infinite. Towards the infinite मतलब ये इनफाइनाइट क्या दर्शा रहा है बेटा? ये इनफाइनाइट दर्शा रहा है यहाँ पर एक तो स्काई भी बोल सकते हैं, स्काई भी बोल सकते हैं कि भाई आकाश तो अनंत है ना, हमें मालूम ही नहीं कितना बड़ा है, कहाँ जाएगी वो, वी डोंट नो। दूसरा ये कि हमें नहीं मालूम है वो जा कहाँ रही है, तो इसलिए भी इनफाइनाइट बोल रहे हैं कि that we don't know where is she going, है ना, तो इसलिए भी इसको हम इनफाइनाइट बोल सकते हैं। क्लियर है? तो यहाँ पर नहीं मालूम है कहाँ जा रही है, लेकिन चूंकि वो चली गई है अपने बच्चों के लिए और दाना लेने के लिए या अपने लिए दाना खोजने के लिए, पानी खोजने के लिए, तो वो चूंकि चली गई है और फिर से एक बार ये जो हमारा अमलतास का पेड़ है फिर से यहाँ पर एकदम सन्नाटा यहाँ छा गया है, एकदम यहाँ पर वो क्या हो गया है, चुप सा हो गया है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं इस पर क्वेश्चंस क्या-क्या बनते हैं। पहला है towards what does the mother goldfinch bird launch away. Towards what does the मतलब लॉन्च अवे मतलब अपने आप को लॉन्च कहाँ किया, मतलब कहाँ चली गई, किसकी तरफ वो गई। The mother goldfinch bird launches away towards the infinite. यही वर्ड इस्तेमाल हुआ है ना आपके चैप्टर के, आ, आपकी पोएम के अंदर कि इनफाइनाइट की तरफ चली गई, इसीलिए मैंने अभी इनफाइनाइट पर ज़्यादा ध्यान दिया था कि इनफाइनाइट उसका अर्थ क्या हुआ। आपको यहाँ उसका इनफाइनाइट का मीनिंग नहीं लिखना है, इनफाइनाइट का मीनिंग तो मैं आपको समझा रही हूँ कि इसका अर्थ क्या हुआ कि अनंत में कहीं चली गई, कि हमको नहीं मालूम है कि कहाँ गई है, अपने बच्चों के लिए गई है, खुद के लिए गई है, we don't know that reason, तो इसलिए इनफाइनाइट इस्तेमाल हुआ है। अदरवाइज जो हमारे पोएट हैं वो स्काई भी लिख सकते थे, लेकिन नहीं लिखा। ठीक है, क्लियर है स्टूडेंट्स? चलिए आगे बढ़ते हैं। Next is what change do you find at the laburnum top after the departure of the mother goldfinch bird? यानी क्या बदलाव आपको laburnum top में देखने को मिलता है आफ्टर द डिपार्चर। ये जो मदर गोल्डफिंच बर्ड है उनके चले, उसके चले जाने के बाद आपको ये जो लेबर्नम ट्री है, ये जो अमलतास का पेड़ है, उसमें क्या बदलाव देखने को मिलता है, वो टॉप फिर से कैसा लगता है। After the departure of the mother goldfinch bird, the laburnum top becomes silent once again. ठीक है, अब यहाँ फिर से एक बार छुप सा हो जाता है, एकदम साइलेंट लगता है। अब स्टूडेंट ये वाला जो क्वेश्चन है ना वो कई बार शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में भी आ जाता है, नॉट रियली लॉन्ग, लेकिन शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में भी आता है। तो वहाँ आप क्या-क्या लिख सकते हैं, यहाँ साइलेंट लिखा हुआ है, आप स्टिल शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं, जी हाँ, डेथ लाइक शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, डेथ लाइक। ठीक है, इन सारे वर्ड्स का इस्तेमाल आप कर सकते हैं as if it has no life. ये भी मैं आपके लिए लिख देती हूँ ताकि ये आसान रहे। As if It has no life. ये सब आप लिख सकते हैं, everything you can write all of these things. जब हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में अगर हमें ये एक्सप्लेन करने के लिए आ जाए तो, क्योंकि आ जाता है, so it's important in that way. ठीक है स्टूडेंट्स, अच्छे से क्लियर है, समझ में आ गया, बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next is what does the word whistle chirrup means. यानी ये बात मैंने आपको पहले भी during the explanation of the poem भी समझाई है। It means the whistle like sound produced by the mother goldfinch. यानी जो मदर गोल्डफिंच है वो जो विसल जैसी जो साउंड प्रोड्यूस होती है वही बता रहे हैं विसल लाइक। इसको भी शॉर्ट आंसर टाइप के अंदर आ जाता है क्योंकि इस पोएम के अंदर बहुत सारे जो है साउंड्स को लेकर, जैसे आपके NCERT सॉल्यूशंस के अंदर भी था साउंड्स को लेके और मूवमेंट्स को लेके, कलर को लेके ये क्वेश्चंस थे। तो यानी इसके अंदर बहुत सारे साउंड्स से रिलेटेड क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो यहाँ पर अगर विसल लाइक में अगर आपसे ये पूछा जा रहा है कि शॉर्ट आंसर टाइप में अगर पूछा, ये लॉन्ग में नहीं आता है, शॉर्ट आंसर टाइप में अगर पूछा जा रहा है तो आप यहाँ पर विसल चिरप को और क्या बता सकते हैं, इसको आपको सेपरेटली समझाना होगा पहले। यानी पहले आपको विसल समझाना होगा, उसके बाद आपको चिरप। ठीक है, तो विसल क्या होती है स्टूडेंट्स, यहाँ पर विसल वैसे तो सीटी होती है, तो लेकिन यहाँ आप सीटी थोड़ी लिखेंगे। यहाँ एक्चुअली जो सीटी होती है वो बहुत ही शार्प एक आवाज़ होती है। तो यहाँ पर भी विसल उसी तरीके से आप बताएंगे कि जो छोटे बच्चों की आवाज़ होती है, द यंग वंस जो होते हैं उनकी आवाज़ बहुत शार्प होती है, बहुत ही हाई पिच और तीख तीखी आवाज़ होती है। ठीक है, तो ये तीखी आवाज़ है, बिल्कुल शार्प। ठीक है, चिरप का मतलब क्या होता है, चहचहाना। तो यहाँ पर क्या है, noises produced. Again very important students, चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। Noises produced by the birds. ठीक है, ये दो चीजें ये हो गई। इसके बाद एक वर्ड और यहाँ पर आता है। ठीक है, ये दोनों तो है शार्प नॉइजेस। ठीक है, शार्प नॉइजेस। इसके बाद जो ये जो पोएम है उसके अंदर क्या आता है, विस्परिंग शब्द भी है उस पूरी लाइन में। तो विसल चिरप का मतलब तो ये हो गया कि sharp noises produced by whom, the young ones, the young ones. ठीक है, यहाँ पर सिर्फ चिरप का मतलब बताया है, इन दोनों का मिला के यंग वंस होता है। ठीक है, young ones. अब यहाँ पर जो लाइन में विस्परिंग दिया हुआ है, because it's very important line, इसलिए मैं आपको इतना ज़्यादा डिटेल में समझाने की कोशिश कर रही हूँ। जो विस्परिंग है उसका मतलब ये है कि यहाँ पर आवाज़ शार्प है लेकिन वॉल्यूम कम है, मतलब तीखी आवाज़ है लेकिन जो वॉल्यूम होती है ना वो बहुत धीरे है। तो धीरे आवाज़ में विस्पर ऐसे फुसफुसाहट से करते हुए ये जो बच्चे हैं वो अपनी मम्मी से कोई बात कर रहे हैं, कुछ बतिया रहे हैं। अब बिल्कुल ये हो सकता है कह रहे हो उस टाइम पे अपनी भाषा में कि मम्मी जल्दी आ जाना, आपका वेट रहता है। और छोटे बच्चे जो होते हैं ना, चाहे पशु पक्षियों के क्यों ना हो, उनको रात में बहुत डर लगता है अकेले के अंदर, जैसे अंधेरा होने लगता है तो ये कि जल्दी आ जाना, अभी दोपहर है, अब जा रही हो तो यानी शाम ढलते आओगी तो बहुत लेट मत हो जाना, वरना हमें डर लगा हो सक, लगेगा। हो सकता है ये सारी चीज़ें अपनी मम्मी को कह रहे हों। It is very important, तो इसको ध्यान से ही समझिए, ठीक है। Now next is why does the poet use the word eerie? ये शब्द इस्तेमाल क्यों किया है हमारे पोएट ने? वेल, एडवर्ड जेम्स ह्यूज, यही है हमारे पोएट का नाम। तो ह्यूज ने ये वर्ड क्यों इस्तेमाल किया है? The poet uses the word eerie because he fails to find out the idea the mother goldfinch bird is trying to convey through it. यानी ये नहीं मालूम है कि जो गोल्डफिंच है, you know, इसको नहीं मालूम है कि क्या बताना चाह रही है, अपने बच्चों से कहना क्या चाह रही है, क्या समझाना चाह रही है। हम सिर्फ आइडियाज़ ही लगाते हुए रह जाते हैं कि हो सकता है अपने बच्चों से कह रही हो अपना ध्यान रखना, ठीक है। तो ये अपने बच्चों से क्या कहना चाह रही है वो इसको नहीं समझ में आ रहा है। अब यहाँ अगर आप सोच रहे हैं कि इसने खुद ने ही तो पोम लिखी है, इसको खुद को ही नहीं पता कि क्या है, तो फिर इसलिए इसने ईरी लिखा है। एक्चुअली स्टूडेंट्स ये एक पर्सनल एक्सपीरियंस भी रहा है यूज़ का, ठीक है। और ये पर्सनल एक्सपीरियंस के तौर पे इसने पूरी पोम लिखी है, तो उस, वो ये आइडेंटिफाई करने में थोड़ा सा उसको परेशानी हो रही थी कि यहाँ पर ये जो बर्ड है वो अपने बच्चों से क्या कहना चाह रही है, what is she trying to explain, what is she trying to convey to her kids, ये नहीं समझ में आ रहा है। तो इसीलिए इस शब्द का इस्तेमाल उन्होंने यहाँ पर किया है, राइट स्टूडेंट्स। तो I hope आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा, बढ़िया से समझ में आ गया होगा। और इसी के साथ हमारा ये extract based questions का जो वीडियो है यहाँ पर ओवर होता है। स्टूडेंट्स कैसा लगा ये वीडियो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। इसमें जितने भी और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो हो सकते हैं वो भी मैंने आपको बताए हैं कि किस तरीके से और तरीके से और फॉर्म में बनकर वो आ सकते हैं, वो भी मैंने आपको अच्छे से समझाया है, एक्सप्लेन करा है। तो please pay attention to that as well, ठीक है। इसके अलावा कहीं पर कोई भी डाउट अगर रह गया है तो मेक श्योर कि आप वो डाउट भी मुझसे पूछ लें, ताकि आप कोई डाउट लेके, कोई कन्फ्यूजन लेकर आगे नहीं बढ़ें।
राइट स्टूडेंट्स, क्लियर है? अब कमेंट्स में बताइएगा कैसी लगी ये वीडियो, लाइक कीजिएगा इस वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। और आपने अभी तक Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ आपको मिल रहे हैं ये सभी के सभी टॉप कोर्सेज एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए ये सारे के सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, कुछ भी आपको पे नहीं करना है। इसके अलावा Magnet Brains English medium पर भी केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक के स्टूडेंट्स के लिए सीबीएसई बोर्ड अवेलेबल है, again free of cost available है। इसका मतलब स्टूडेंट्स दोनों ही चैनल्स पे आपको फ्री एजुकेशन की सुविधा मिल रही है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो इसका फ़ायदा आपको ज़रूर से ज़रूर उठाना चाहिए। इसके अलावा ई नोट्स और ई बुक्स भी अवेलेबल है। जो ई नोट्स हैं उनकी जानकारी मैं आपको बता देती हूँ कि ये ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट में मौजूद है और प्रैक्टिस सेट्स भी इसमें आपको मिलते हैं ताकि एग्जाम्स के दौरान स्पेशली आपकी बहुत अच्छे से प्रिपरेशन हो सके। अब ये आपको मिलेंगे कैसे? वेल स्टूडेंट्स, अगर आपको ई नोट्स या ई बुक्स चाहिए तो उनको लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई हैं। जैसे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे आपको वहाँ पर लिंक्स मिल जाएंगी दोनों की ही। जैसे ही उन पर क्लिक करेंगे ई बुक्स और ई नोट्स की सारी डिटेल्स आपको समझ में आ जाएंगी कि आपको ये कैसे कैसे मिलेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर मुझसे कुछ स्टूडेंट्स ने पूछा है तो इसलिए मैं फिर से आपको समझा देती हूँ। कई बार ये कन्फ्यूजन होती है कि मैम डिस्क्रिप्शन बॉक्स कैसे, हमको लिंक्स नहीं समझ में आती है कि कहाँ पर है। तो जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिया हुआ है स्टूडेंट्स, वहाँ पे हमेशा आगे लिखा हुआ होता है मोर। ठीक है, मैं दूसरा कलर चेंज करके बताती हूँ क्योंकि मुझसे कई बार ये जो क्वेश्चन है पूछ लिया गया है। वहाँ लिखा रहता है मोर और इस तरीके से डॉट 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 आगे रहता है। इस पर क्लिक कीजिए, पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा और ओपन होते ही वहाँ पर आपको शुरू में ही लिंक्स दिख जाएंगी ई नोट्स और ई बुक्स की। ठीक है, तो मेक श्योर आप ये करें और इन लिंक्स पर क्लिक ज़रूर से ज़रूर करें, आपको सारी डिटेल्स इनकी पता चल जाएंगी। ठीक है स्टूडेंट्स, क्लियर है। इसके अलावा Magnet Brains English medium और हिंदी मीडियम दोनों ही चैनल्स को फॉलो करें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर और व्हाट्सएप पे। जितनी भी डिटेल्स हैं, चाहे लाइव से रिलेटेड हो, चाहे वीडियो से रिलेटेड हो, कब प्रीमियर हो रहे हैं, जो भी कंप्लीट टाइम टेबल है वो भी आपको पता चल जाएगा। कोई चेंज है टाइम टेबल में वो भी पता चल जाएगा। हर क्लास, हर सब्जेक्ट, हर टीचर से रिलेटेड जो अपडेट्स होती हैं, जो चेंजेस होते हैं, नई इंफॉर्मेशंस हैं, सब आपको इन चैनल्स के थ्रू मिल जाएगी। तो मेक श्योर आप यहाँ पे फॉलो करें, कोई कन्फ्यूजन आपको फिर रहेगा ही नहीं। ठीक है स्टूडेंट्स, सारी बातें क्लियर हो गई। तो लास्ट में एक बार फिर से कह देती हूँ कि कैसी लगी ये वीडियो बताना मत भूलिए। अपना डाउट होने पर कमेंट सेक्शन में पूछ लें। वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और अपना ध्यान बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से रखना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक take care and bye bye.